हेलो दोस्तों, वापस से एक नए Video में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस Video में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने facebook account में अपने mobile number को कैसे रिमूव कर सकते हैं। अगर आपका mobile number आपके facebook account में ऐड है, जुड़ा हुआ है, तो आप उस नंबर को कैसे हटा सकते हैं, कैसे उसको रिमूव कर सकते हैं, आज की इस Video में हम लोग सीखने वाले हैं। तो चलिए आज की इस कमाल की Video को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने Facebook एप्लीकेशन को ओपन करना है। यहाँ पर देखिए मेरा Facebook एप्लीकेशन है, मैं इसको यहाँ से ओपन करता हूँ। जैसे मैं अपने Facebook एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ तो Facebook एप्लीकेशन का जो पहला पेज होता है कुछ इस तरीके से दिखाया जाता है। अब दोस्तों आपको करना क्या है, आपको ऊपर आना है, आपको ऊपर में थ्री लाइन दिखाई देता है, आपको इस थ्री लाइन पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर एक पेज ओपन होता है और यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन दिखाया जाता है। आपको करना क्या है दोस्तों, आपको नीचे स्क्रॉल करके आना है। नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो नीचे में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाया जाता है सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का। आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करते हैं तो सेटिंग एंड प्राइवेसी से आपको कुछ ऑप्शन बाहर निकल कर आते हैं, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर प्रोसेसिंग होता है और एक पेज ओपन होता है और यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन भी दिखाए जाते हैं। आपको करना क्या है दोस्तों, आपको सबसे ऊपर आना है। सबसे ऊपर आएंगे तो यहाँ पर मेटा लिखा रहता है और इसके नीचे लिखा रहता है अकाउंट सेंटर। तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करते हैं दोस्तों तो यहाँ पर फिर से एक नया पेज ओपन होता है और यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिलते हैं। आपको नीचे स्क्रॉल करके आना है। नीचे स्क्रॉल करके आते हैं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है पर्सनल डिटेल का, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर पर्सनल डिटेल का जो पेज होता है वो ओपन हो जाता है और यहाँ पर देखिए आपको कंटेक्ट इन्फॉर्मेशन, मतलब कि आपका mobile number, यहाँ पर आपका बर्थडे, नीचे आइडेंटिटी कंफर्मेशन दिया रहता है और बाकी ऑप्शन आपको देखने को यहाँ पर मिलता है। हमें तो अपने facebook account से अपने mobile number को रिमूव करना है तो हम कंटेक्ट इन्फॉर्मेशन वाले पर यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर पेज ओपन होता है और यहाँ पर आपका कंटेक्ट इन्फॉर्मेशन वाला पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर आपका mobile number, email ID और यहाँ पर एक दूसरा mobile number दिखाया जाता है। अगर आप दो mobile number ऐड करके रखे होंगे तो वो भी यहाँ पर दिखाया जाता है। अब देखिए दोस्तों, हमें अपने Facebook account से mobile number को रिमूव करना है तो हम क्या करेंगे, ऊपर वाला जो नंबर है ना, इस वाले नंबर पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक पेज ओपन होता है। सबसे ऊपर में आपका mobile number दिखाया जाता है, नीचे में आपका Facebook का प्रोफाइल दिखाया जाता है और सबसे नीचे रेड कलर में डिलीट नंबर का एक ऑप्शन रहता है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, डिलीट नंबर पर क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक पॉपअप ओपन होता है और यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन आपसे कही जाती है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर डिलीट वाला जो ऑप्शन है ना, इस पर क्लिक कर देंगे।
क्लिक करने के बाद यहाँ पर थोड़ा वक्त लगता है और यहाँ पर एक पेज ओपन होता है और यहाँ पे आपसे कहा जाता है कि आप अपने facebook account का पासवर्ड को इंटर कीजिए। तो दोस्तों आपको अपने facebook account के पासवर्ड को यहाँ पर इंटर करना होता है। उसके बाद से ये जो कंटिन्यू वाला जो ऑप्शन है ना, ये हाईलाइट हो जाता है। तब आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करके अपने facebook account में अपने मोबाइल नंबर को रिमूव कर सकते हैं। तो दोस्तों ये प्रोसेस होता है अपने facebook account से मोबाइल नंबर को रिमूव करने का। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल पर प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए। बाय।